देखो, अगर आप तत्काल टिकट ऑनलाइन बुक करने वाले हो तो यहाँ पे आप कुछ टिप्स को यहाँ पे समझ लो। अगर टिप्स को आप अच्छे से समझ लेते हो तो आपका तत्काल टिकट जो है वेटिंग में नहीं कटेगा, हमेशा आपका कंफर्म ही कटेगा। तो सबसे पहला टिप ये है कि आपको ये देखना होगा कि आपकी टाइमिंग क्या है तत्काल टिकट की बुक करने की। तो स्क्रीन पर यहाँ पे देख लो, अगर आपको एसी क्लास की टिकट लेनी है तो उस केस में आपको सुबह दस बजे आना होगा। सुबह दस बजे से एग्जैक्ट आपका बुकिंग शुरू हो जाता है। और स्लीपर क्लास में लेना है या फिर आपको सेकंड सीटिंग में लेना है तो उस केस में आप लोग को सुबह ग्यारह बजे बुकिंग स्टार्ट हो जाती है। आपको दस पंद्रह मिनट पहले ही आके लॉगिन होना होगा। अब मोबाइल से आप कर रहे हो ना तो आपको काफ़ी सारी चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। हालांकि अगर आप डेस्कटॉप से या लैपटॉप से कर रहे हो तो वहाँ पर थोड़ी सी आसानी होती है, लेकिन मोबाइल से थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है चीज़ों को करना। तो मोबाइल से जब आप कर रहे हो ना तो यहाँ पे ध्यान रखना कि आपको अपना मास्टर्स क्रिएट करने है। मास्टर क्या होता है तो देखो, मास्टर आप लोग का होता है ये, जिस बंदे को अपनी जर्नी करनी है उसकी सारी डिटेल आपको यहाँ पे पहले से क्रिएट कर लेना है। जब आप बुकिंग करोगे तो आपको ये ड्रॉप डाउन मिल मिल जाएगा। जैसे कि देखो हमने यहाँ पे कर रखा है ना, इस तरीके से आपको पहले से ही इसको मास्टर क्रिएट कर लेना है। मास्टर क्रिएट करने का फ़ायदा ये हो जाएगा कि दोबारा से आपको अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, रेफरेंस वगैरह कुछ डालना नहीं पड़ेगा, ये ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। सबसे पहला ये पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है, आप लोग को जब आप पेमेंट करोगे तो हमेशा पेटीएम से या यूपीआई आईडी से करना। डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग से पेमेंट आपको कभी नहीं करना है, इसमें आपको टाइम लगेगा। पेटीएम से क्या होगा ना, पेटीएम नंबर डालोगे और पेटीएम से आपका सीधा कट जाएगा, ठीक है। और यूपीआई है तो बहुत अच्छी बात है, यूपीआई नंबर डालोगे और आप लोग का पेमेंट कट जाएगा। कहने का मतलब ये है कि जितना जल्दी आप कर सकते हो उतना जल्दी आपका टिकट कंफर्म कटने का चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये तो दूसरा पॉइंट हो गया कि आपको अपना मास्टर क्रिएट कर लेना है। तीसरा पॉइंट यहाँ पे मेन जो है पेमेंट का है। मैंने आपको बताया कि पेमेंट हमेशा आपको अपने पेटीएम से या फिर यूपीआई आईडी से करना है। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से करने में बहुत टाइम लगता है, उसी वजह से आप लोग का टिकट जो है वेटिंग में करता है। तो इसको ध्यान रखना, पेटीएम से करना है या यूपीआई से अपना पेमेंट करना है, उसमें टाइम नहीं लगता, सिर्फ मोबाइल नंबर डालो, एक्सेस दो और आपका हो गया, ठीक है। लेकिन उसमें बाकी अदर मेथड जो है पेमेंट के, उसमें आप लोग को काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। तो तीसरा पॉइंट पेमेंट को लेकर है। चौथा पॉइंट है जो कि आपको मैं मेनली बता रहा हूँ, आप यहाँ पे समझ लो, जिससे कि हंड्रेड परसेंट कन्फर्म टिकट ही आपका कटेगा। देखो जब भी आप टिकट बुक करने जाओगे ना तो आपको यहाँ पे ये जैसे कि हमने डेस्टिनेशन सेलेक्ट कर लिया है कि हमें कहाँ से कहाँ तक जाना है। एक दिन पहले होता है बुकिंग, हमने एक दिन पहले सेलेक्ट कर लिया है। कोटा में हमें यहाँ पे तत्काल और एक ऑप्शन मिलता है प्रीमियम तत्काल। अगर आपको हंड्रेड परसेंट टिकट कन्फर्म चाहिए ना तो आपको क्या करना है, प्रीमियम तत्काल का सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है, और सर्च पर क्लिक करना है। देखो प्रीमियम तत्काल टिकट जो है थोड़ी सी महंगी हो जाएगी, लेकिन बहुत ज़्यादा लेट आए तो बहुत ज़्यादा महंगी भी हो जाएगी, ठीक है। प्रीमियम तत्काल का यही ऑप्शन है। प्रीमियम तत्काल में क्या होता है कि टिकट आपका बिल्कुल हमेशा कन्फर्म ही करता है, या तो कटेगा ही नहीं, या तो प्रीमियम तत्काल बिल्कुल कन्फर्म आपको काट के देगा। और कोशिश करना है कि जो प्रीमियम तत्काल की जो टाइमिंग है सेम है, एसी वालों के लिए दस बजे की है और स्लीपर वालों के लिए जो है ग्यारह बजे की है। सेम टाइमिंग है। इसमें होगा क्या ना कि जितना जल्दी आओगे ना टिकट आपको सस्ती मिल जाएगी। हाँ, प्रीमियम तत्काल जो होता है तत्काल में तत्काल से थोड़ा सा महंगा होता है और तत्काल का जैसे कि फिक्स है रेट, लेकिन प्रीमियम तत्काल का ना समय के साथ बढ़ता रहता है। जैसे सीट की डिमांड होगी ना वैसे ये बढ़ता रहेगा। तो प्रीमियम तत्काल एक बहुत अच्छा ऑप्शन है तत्काल की टाइमिंग पे ही बुकिंग करने का, ठीक है। जनरली आपको 10 से 20 प्रतिशत तीस प्रतिशत तत्काल टिकट के रेट का ज़्यादा देना होगा, लेकिन टिकट आपको कंफर्म मिलेगी। तो अगर आप 10 प्रतिशत बीस प्रतिशत एक्स्ट्रा दे सकते हो तो आप लोग प्रीमियम तत्काल के ऑप्शन को अपना सकते हो तत्काल के अपोजिट, ठीक है। बहुत अच्छा ऑप्शन है ये और मैं जब भी करता हूँ अर्जेंटली तो मैं इसी का यूज करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि टाइमली आके अपना प्रीमियम तत्काल बुक करूँ। जितना जल्दी आऊँगा उतना जल्दी मुझे सस्ता टिकट मिलेगा प्रीमियम तत्काल में। यहाँ पे प्रीमियम तत्काल में टिकट का रेट फिक्स नहीं होता है, ठीक है। ये समय के साथ साथ बढ़ता रहता है, जो ज़्यादा पैसा देता है उसको टिकट मिल जाती है। तो जितना जल्दी आप आओगे उतना जल्दी सस्ता मिलेगा टिकट, इस चीज़ को ध्यान रखना। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे थर्ड एसी का करेंगे तो जैसे कि इस पर हम क्लिक करेंगे, अब सारे जो होते हैं ना उसमें प्रीमियम तत्काल के टिकट जो है ना नहीं होता है, मतलब कि अलाउड नहीं होता है, इस चीज़ को भी ध्यान रखने ला। तो कुछ इन टिप्स को यहाँ पे समझ सकते हो और देख सकते हो कि आप लोग को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ठीक है। और प्रीमियम तत्काल से टिकट आपका कंफर्म निकल जाएगा, आप काट के देखना, ठीक है। नहीं तो आप लोग मुझे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाकी हम मिलेंगे अगले Video में।